स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से दीदी नमस्कार। अगर अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दीदी जल्द ही सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप सभी को डे एन आर एल एम से जुड़ी, उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो आप सभी से निवेदन है कि प्लीज़ आप हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आपके समूह में किसी प्रकार की दिक्कत हो रही है तो हमसे बात कर सकती हैं, मैसेज कर सकती हैं। हमारा मोबाइल नंबर लिख लीजिए six three eight seven eight seven seven six six two. ये हमारा मोबाइल नंबर और व्हाट्सएप नंबर दीदी दोनों है। मैसेज भी कर सकती हैं, कॉल भी कर सकती हैं अगर आपके समूह में किसी प्रकार की दिक्कत है तो। चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है। आप सभी दीदियों से निवेदन है कि दीदी पाँच हज़ार रुपये में शुरू करें यह बिजनेस। जी हाँ, पाँच हज़ार रुपये से शुरू करें यह कारोबार, गारंटी के साथ हर दिन होगी। जी हाँ दीदी, गारंटी के साथ हर दिन होगी तीन हज़ार रुपये की कमाई और आप लोग एक इनकम अच्छा खासा कमा सकती हैं। कोरोना में कईयों की नौकरियां चली गई तो कई लोगों का बिजनेस ठप हो गया। अगर फिर से आर्थिक स्थिति को पटरी पर लाना चाहती हैं दीदी तो नया Business Idea आजमा सकती हैं। चाय पत्ती का धंधा ऐसा ही है जहां अच्छी कमाई कर सकती हैं स्वयं सहायता समूह की दीदियां। पाँच हज़ार रुपये में दीदी यह काम शुरू हो सकता है और पूरी गारंटी है कि आप तीन हज़ार रुपये की कमाई कर सकती हैं। कोरोना काल में अगर आपकी नौकरी चली गई है तो चिंता की कोई बात नहीं है। अगर आपने स्वयं सहायता समूह से ऋण भी लिया है तो कोई बात नहीं, आप लोग आराम से भर सकती हैं। आपके पास कई विकल्प मौजूद हैं। सिर्फ पाँच हज़ार रुपये से आप अपना कारोबार शुरू कर सकती हैं। इतने कम बजट में आप हर दिन तीन हज़ार रुपये कमा सकती हैं, यानी हर माह लाखों रुपए की कमाई आप कर सकती हैं। फिर भी मान लीजिए दीदी अगर आप लोग सक्सेस नहीं होती हैं, कर नहीं पा रही, फिर भी अगर लाखों का नहीं हुआ तो बीस पच्चीस हज़ार रुपया तो बिल्कुल कमा ही सकती है। यह बिजनेस का ज़बरदस्त आइडिया है, आप इसको ज़रूर आजमाएं और करें। इसे कोई भी अपना कर बिजनेस शुरू कर सकता है। दरअसल आज के समय में अधिकांश युवा निजी नौकरी छोड़ अपना खुद का बिजनेस करना चाहती हैं। इसके माध्यम से अधिक से अधिक राशि वे कमाना चाहती हैं। तो दरअसल हम जिस बिजनेस के बारे में आपको बता रहे हैं उसकी डिमांड देश विदेश में खूब हो रही है। दरअसल दीदी चाय पत्ती ऐसा एक प्रोडक्ट है।
जिसकी मांग हर घर में होती है। आप भी चाय पीती हैं, हम भी चाय पीते हैं, हर नुक्कड़ बाज़ार पे देखिए चाय बिकता है। चाय पत्ती के बिजनेस में आपको ज़्यादा राशि खर्च करने की ज़रूरत भी नहीं है। पाँच से दस हज़ार रुपये खर्च कर आप चाय पत्ती का बिजनेस शुरू कर सकती हैं। यह पैसा आपको इधर उधर भटकने की भी ज़रूरत नहीं, आपके एस से भी मिल जाएगी। जी हाँ, अगर आपके समूह में स्टार्टअप फंड आया है और आरएफ का पैसा आ चुका है, सीआईएफ का पैसा आ चुका है, तो यह काम आप ज़रूर कर सकती हैं। इस बिजनेस में काफ़ी मुनाफा है। अगर आप अपना कारोबार एक बाज़ार एक बार बाज़ार पकड़ लिया तो फिर आपको पीछे मुड़कर देखने की ज़रूरत ही नहीं है। आप अच्छी कमाई कर सकती हैं। कोरोना काल में जमशेदपुर के कई लोगों ने इस बिजनेस को अपनाया है और उसका लाभ भी उन्हें मिल रहा है। तो यह काम आप ज़रूर करें। अमीर गरीब हर कोई पीता है चाय। चार ऐसा प्रोडक्ट है जो अमीर और गरीब दोनों सामान्य रूप से पीते हैं। अगर आपको प्रोडक्ट अच्छा होगा, जी हाँ, अगर आपका प्रोडक्ट अच्छा होगा तो दोनों लोग पसंद करेंगे और आपको उसका लाभ मिलेगा। इसकी खासियत यह है कि आप इस बिजनेस को छोटे लेवल से बड़े लेवल पर ले जा सकते हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि अगर आप चाय का नया बिजनेस शुरू करना चाहती हैं तो दार्जिलिंग, जी हाँ, दार्जिलिंग और आसाम की चाय से ही शुरू करें तो बेहतर होगा, क्योंकि यहाँ की चाय की मांग देश ही नहीं बल्कि विदेशों में खूब हो रही है। आप सभी दीदियों से निवेदन है कि आप लोग जल्द ही फ्रेंचाइजी ले शुरू कर दे बिजनेस। अगर आप चाय पत्ती का बिजनेस शुरू करना चाहती हैं तो फिर देर ना करें, कोलकाता या दार्जिलिंग से चाय पत्ती मंगाकर इसे होलसेल या रिटेल में बेच सकती है। जमशेदपुर सहित टायर और टायर सिटी में चाय पत्ती की काफ़ी मांग है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि खुली चाय पत्ती की फ्रेंचाइजी आजकल बड़ी कंपनियां भी दे रही हैं। आप फ्रेंचाइजी लेकर अपने बिजनेस को आगे बढ़ा सकती हैं। अगर आप ज़्यादा पूंजी नहीं लगा सकती हैं तो घर से ही आप चाय पत्ती का यह बिजनेस शुरू कर सकती हैं। होलसेल से चाय पत्ती मंगाकर विभिन्न वजन में पैक करके इसे घर के एजेंट, जी हाँ, घर घर एजेंट के माध्यम से बेचा जा सकता है।
तीन हज़ार से ज़्यादा की होगी कमाई। आपको बता दें दीदी, दार्जिलिंग और आसाम की चाय की पूरी दुनिया में मांग है। यह आपको थोक भाव में 140 से 180 रुपये तक मिल जाएगा। इसे आप बाज़ार में 200 से 300 रुपये तक बेच सकती हैं। अगर आप प्रतिदिन 12 किलो की चाय पत्ती बेच लेती हैं तो रोज़ाना 720 रुपये तक की कमाई हो सकती है। ऐसे में आप हर महीने 18 से बीस हज़ार रुपये तक कमा सकती हैं। थोड़े थोड़े, जी हाँ, थोड़े दिनों के बाद आप रोज़ाना 30 से 50 किलो तक चाय पत्ती बेच सकती हैं तो कमाई भी ज़्यादा होगी। एक बार फिर दीदी आपसे कहना चाहूँगी कि यह काम आप लोग ज़रूर स्टार्ट करें। जी हाँ, अगर आप लोग अपने ही होलसेलर क्या, जी हाँ, अगर आप इतना नहीं पता कर पा रही हैं तो जो आपके होलसेलर है, जी हाँ, मार्केट में होलसेलर रहते हैं, आप जिस जहाँ पे रहती हैं वहाँ पर भी होलसेल मार्केट होगा चाय पत्ती का। आप बढ़िया चाय पत्ती ब्रांडेड जो है देख कर लाइए, चाय बना के पीजिए। अगर आपको टेस्ट में अच्छा लगे तो ब्रांड लगाकर, नाम लगाकर, जी हाँ, आप एक एस का नाम भी दे सकती हैं कि हमारी यह स्वयं सहायता समूह के द्वारा यह चाय पत्ती बेची जा रही है। आप समूह में वितरण करवाइए, ग्राम संगठन में, क्लस्टर में अपने चाय पत्ती के प्रचार प्रसार करिए और बेचिए, अच्छा खासा आपका इनकम हो सकता है। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। आप सभी से अनुरोध एक बार बार करूंगी कि प्लीज़ हमारे Prerana tv channel को सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ जुड़ जाइए। अगर आपके समूह में रजिस्टर अच्छे से नहीं लिखा जा रहा है तो आप हमारे चैनल पे आकर रजिस्टरों की जानकारी ले सकती हैं और रजिस्टरों को लिखना सीख सकती हैं। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और हमसे जुड़ें और हमारे समूह, अपने समूह की जो बैठक होती है उसमें चर्चा करिए और बात करिए, हमारे Prerana tv channel के बारे में बताइए और सब्सक्राइब कराइए। तो चलिए आज वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय आजीविका।